आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग क्लास इलेवेंथ बायोलॉजी से इकाई तीन है यहाँ पे कोशिका संरचना एवं कार्य अध्याय आठ है कोशिका जीवन की इकाई। तो हम लोग N C E R T book से संपूर्ण पाठ का हल देखने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले हम लोग इसका परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर करवा दिए थे, प्लेलिस्ट में आप लोग जाके देख सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं इकाई तीन कोशिका संरचना एवं कार्य अध्याय आठ है, इसमें कोशिका जीवन की इकाई। तो इसमें हम लोग अभ्यास प्रश्न के उत्तर देखने वाले हैं। प्रश्न संख्या एक आता है यहाँ पे, इनमें कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ पे बहुत सारा दिया गया है। अ है यहाँ पे कोशिका की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, तो इसका उत्तर हो जाएगा अकथन गलत है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी, ठीक है। और देखिए इनमें से कौन सा सही नहीं है, तो खाली अ जो है जो सही नहीं है, बाकी सब सही है। आपको बता देते हैं। ब है स्लाइडन व स्वान ने कोशिका सिद्धांत प्रतिपादित किया था। स है वर्चोव के अनुसार कोशिका पूर्व स्थित कोशिका से बनती है। द है यहाँ पे एक कोशिकीय जीव अपने जीवन के कार्य एक कोशिका के भीतर करते हैं, ठीक है। अब देखिए प्रश्न संख्या दो है, नई कोशिका का निर्माण होता है। अ है यहाँ पे जीवाणु किण्वन से, ब है पुरानी कोशिकाओं के पुनरुत्पादन से, स है पूर्व स्थित कोशिकाओं से और द है अजैविक पदार्थों से। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो उत्तर इसका हो जाएगा स, यानी कि पूर्व स्थित कोशिकाओं से, ठीक है। प्रश्न संख्या तीन है यहाँ पे, निम्न के जोड़ा बनाइए। अ है क्रिस्टी, ब है कुंडिका, स है थाइलेकोइड, ठीक है। तो बुक में आपको ये तीनों अलग अलग दिया हुआ रहेगा, आप लोग ऐसे ऐसे मत मिलाइएगा, ये गलत विधि है, ठीक है। आपको अगर मिलाना है तो इस तरह से सिंपल में आपको आंसर देना है, यानी कि क्रिस्टी का हो जाएगा सेकेंड नंबर, सूत्र कणिका में अंतर्वलन। ब है कुंडिका, इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर, यानी कि गोल्जी उपकरण में बिंब आकार की थैली, और स है थाइलेकोइड, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक, यानी कि पीठिका में चपटे कलामय थैली। ओके, अब देखिए आप लोग प्रश्न संख्या चार है, इनमें से कौन सा सही है? देखिए यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया है। अ है सभी जीव कोशिकाओं में केंद्रक मिलता है, ठीक है। ब है दोनों जंतु व पादप कोशिकाओं में स्पष्ट कोशिका भित्ति होती है। स है प्रोकैरियोटिक की झिल्ली में आवृत अंगक नहीं मिलते हैं। द है कोशिका का निर्माण अजैविक पदार्थों से नए सिरे से होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा स, यानी कि प्रोकैरियोटिक की झिल्ली में अब आवृत अंगक नहीं मिलते हैं, ठीक है। प्रश्न संख्या पाँच है, प्रोकैरियोटिक कोशिका में क्या मीसोसोम होता है, इसके कार्य का वर्णन करें। उत्तर हो जाएगा यहाँ पे प्रोकैरियोटिक कोशिका, ठीक है, यानी कि प्रोकैरियोटिक सेल्स में कोशिका कला के अंतर्वलन के कारण थैलीनुमा यानी कि मीसोसोम्स का निर्माण होता है। यह कोशिका भित्ति के निर्माण, डीएनए द्विगुणन तथा कोशिका विभाजन में सहायक होता है। ये स्रावण, स्व-, श्वसन आदि में सहायक होते हैं, ठीक है। मीसोसोम्स माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य भी संपन्न करते हैं, ठीक है। अब आइए प्रश्न संख्या छः की ओर चलते हैं। कैसे उदासीन विलय जीव द्रव्य झिल्ली से होकर गति करते हैं? क्या ध्रुवीय अणु उसी प्रकार से इससे होकर गति करते हैं? यदि नहीं तो इनका जीव द्रव्य झिल्ली से होकर परिवहन कैसे होता है? तो आइए देखते हैं इसका उत्तर हम लोग कैसे लिखेंगे। उत्तर हो जाएगा जीव द्रव्य झिल्ली का महत्वपूर्ण कार्य इससे होकर अणुओं का परिवहन है। यह झिल्ली वर्णात्मक पारगम सॉरी वर्णात्मक पारगम्य, ठीक है, होती है। उदासीन विलय अणु सामान्य या निष्क्रिय परिवहन द्वारा उच्च सांद्रता से कम सांद्रता की ओर साधारण विसरण द्वारा झिल्ली से आते जाते रहते हैं, ठीक है। इसमें ऊर्जा व्यय नहीं होती। ध्रुवीय अणु सामान्य विसरण द्वारा इससे होकर आ जा नहीं सकते। इन्हें परिवहन हेतु वाहक यानी कि प्रोटीन्स की आवश्यकता होती है। इन्हें आयरन कैरियर भी कहते हैं। इनका परिवहन सामान्यतया सक्रिय विसरण द्वारा होता है। इसमें ऊर्जा व्यय करने इसमें ऊर्जा व्यय करके आयन या अणुओं का परिवहन निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर भी हो जाता है, ठीक है।
अब देखिए प्रश्न संख्या सात आता है यहाँ पे, दो कोशिकीय अंगकों का नाम बताइए जो द्विकला से घिरे होते हैं। इन दो अंगकों की क्या विशेषताएं हैं, इनका कार्य व रेखांकित चित्र बनाइए। तो देखिए उत्तर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया तथा लवक द्विकला से घिरे कोशिकांग हैं। ठीक है, इसका चित्र भी बनाने कह रहा है। तो माइटोकॉन्ड्रिया की विशेषताएं, माइटोकॉन्ड्रिया को हम सूत्र कणिका भी कहते हैं। ध्यान देंगे आप लोग, प्रत्येक कोशिका में इसकी संख्या भिन्न होती है, यह उसकी कार्य की सक्रियता पर निर्भर करती है। ये आकृति व आकार में भिन्न होती है। यह तस्तरीनुमा बेलनाकार आकृति की होती है जो 1.0 से लेकर 4.1 माइक्रोमीटर लंबी व 0.2 से 1 माइक्रोमीटर औसत 0.5 माइक्रोमीटर व्यास की होती है। ठीक है, सूत्र कणिका एक दोहरी झिल्ली युक्त संरचना होती है जिसकी बाहरी झिल्ली व भीतरी झिल्ली इसकी अवकाशिका को दो स्पष्ट जलीय कक्षों यानी कि बाह्य कक्ष व भीतरी कक्ष में विभाजित करती है। ठीक है, अब बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के कार्य की। तो सूत्र कणिका का वायवीय श्वसन से संबंध होता है। इनमें कोशिकीय ऊर्जा एटीपी के रूप में उत्पादित होती है। इस कारण से सूत्र कणिका को कोशिका का शक्ति गृह कहते हैं। ठीक है, अब आगे हम लोग देखते हैं, जैसा कि प्रश्न में कहा गया था कि माइटोकॉन्ड्रिया का रेखांकित चित्र भी बनाना है, तो रेखांकित चित्र इस प्रकार से है जो कि नीचे है। तो आइए देखते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया का चित्र है। अगर आपको यहाँ से बनाने में दिक्कत होगा तो यहाँ पे हम आपको पिक्चर शो कर देंगे, यहाँ से आपको देख के बना लेना है। ठीक है, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इसका नामकरण भी हम कर चुके हैं। ये जो पार्ट देख रहे हैं ये बाह्य झिल्ली का है, ठीक है, और ये वाला पार्ट आप लोगों को दिख रहा होगा ये भीतरी झिल्ली है, ठीक है, और ये जो है आधात्री है, ठीक है, और ये अंतर झिल्ली अवकाशिका है, ठीक है। और क्रिस्टी की बात करें तो क्रिस्टी ये आपका हो गया क्रिस्टी, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान से देख लीजिए, ये है सूत्र कणिका का चित्र, ठीक है, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया का। अब देखिए उसका नीचे लिख देंगे सूत्र कणिका यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना अनुदैर्ध्य काट का चित्र, ठीक है।
यहाँ पे हम आपको पिक्चर शो कर देंगे, बोले थे आप लोग यहाँ से बना लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए सेकेंड में है यहाँ पे लवक की विशेषताएं, ये भी क्वेश्चन में दिया गया था, तो उत्तर हो जाएगा लवक सभी पादप कोशिकाओं एवं कुछ प्रोटोजोआ जैसे यूग्लीना में मिलते हैं। ये आकार में बड़े होने के कारण सूक्ष्मदर्शी से आसानी से दिखाई पड़ते हैं। इसमें विशिष्ट प्रकार के वर्णक मिलने के कारण पौधे भिन्न भिन्न रंग के दिखाई पड़ते हैं। विभिन्न प्रकार के वर्णकों के आधार पर लवक कई तरह के होते हैं, जैसे हरित लवक, वर्णी लवक एवं अवर्णी लवक, ठीक है। लवक के कार्य, लवक का कार्य हरित लवकों में पर्णहरित वर्णक व कैरोटीनॉइड वर्णक मिलते हैं, जो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक प्रकाशीय ऊर्जा को संचित रखने का कार्य करते हैं। वर्णी लवकों में वसा, विलेय, कैरोटीनॉइड वर्णक जैसे कैरोटीन, ज़ैंथोफिल व अन्य दूसरे मिलते हैं। इसके कारण पादपों में पीले, नारंगी व लाल रंग दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। अवर्णी लवक विभिन्न आकृति एवं आकार के रंगहीन लवक होते हैं, जिनमें खाद्य पदार्थ संचित रहते हैं। मंड लवक में मंड के रूप में कार्बोहाइड्रेट संचित होता है, जैसे आलू, तेल लवक में तेल व वसा तथा प्रोटीन लवक में प्रोटीन का भंडारण होता है, ठीक है। अब आइए हम लोग चलते हैं, लवक का रेखांकित चित्र इस प्रकार है। अब देखिए आप लोग, ये लवक का चित्र आ चुका है, ठीक है। इसका नामकरण जान लेते हैं। ये जो आप लोग देख रहे हैं ये बाह्य झिल्ली है, ग्रेनम ये आप लोग देख सकते हैं, और ये जो है भीतरी झिल्ली है, इसके अंदर का हिस्सा, और ये है थाइलाकोइड, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये थाइलाकोइड है। और पीठिका पटलिका की बात करें तो ये हो जाएगा पीठिका पटलिका, ठीक है। तो आपको हम यहाँ पे पिक्चर शो कर देंगे, यहाँ से आप लोग देख के बना सकते हैं। आपके NCERT book में ये पिक्चर दिया गया है हरित लवक का, ठीक है। यहाँ पे आप लोग नामकरण भी कर देंगे, जैसे कि देखिए हरित लवक का अनुभागीय दृश्य, ओके। आप लोग comment करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है, कि कैसा बना है। आइए अब हम लोग आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। प्रोकैरियोटिक कोशिका की क्या विशेषताएं हैं, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो उत्तर हो जाएगा प्रोकैरियोटिक कोशिका की विशेषताएं यह है कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं जीवाणु, नील हरित शैवाल, माइकोप्लाज्मा और प्लूरोनिमोनिया समजीव यानी कि पी पी एल ओ मिलते हैं। सामान्यतया ये यूकैरियोटिक कोशिकाओं से बहुत छोटी होती है।
और काफ़ी तेज़ी से विभाजित होती है। माप का आकार काफ़ी भिन्न होती है। जीवाणु के चार मूल आकार होते हैं, दंडाकार यानी कि बेसिलस, गोलाकार यानी कि कोकस, केशाकार यानी कि विब्रो व सर्पिल यानी कि स्पाइलर, ठीक है। प्रोकैरियोटिक कोशिका का मूलभूत संगठन आकार व कार्य में विभिन्नता के बावजूद एक सा होता है। सभी प्रोकैरियोटिक में कोशिका भित्ति होती है जो कोशिका झिल्ली से घिरी रहती है। कोशिका में साइटोप्लाज्म एक तरल तरल मैट्रिक्स के रूप में भरा रहता है। इसमें कोई स्पष्ट विभेदित केंद्रक नहीं पाया जाता है, ठीक है। अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या नौ की ओर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बहुकोशिकीय जीवों में श्रम विभाजन की व्याख्या कीजिए। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे एक कोशिकीय जीवों में समस्त जैविक क्रियाएं जैसे श्वसन, गति, कहने का अभिप्राय प्रचलन, पोषण, उत्सर्जन, जनन आदि जीव कोशिका द्वारा ही संपन्न होती है। इनमें इन कार्यों को संपन्न करने हेतु सामान्यतया विशिष्ट अंगक नहीं होते। इनमें सामान्य कोशिका विभाजन द्वारा ही जनन प्रक्रिया हो जाती है, ठीक है। कुछ एक कोशिकीय जीवों में लैंगिक जनन भी पाया जाता है। सरल बहुकोशिकीय जीवों में जैसे स्पंज में विभिन्न जैविक कार्य अलग अलग प्रकार की कोशिकाओं द्वारा संपन्न होते हैं, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर कोशिका अन्य कार्य भी संपन्न कर सकती है। इनमें कार्य विभाजन या श्रम विभाजन अस्थायी नहीं होता, ठीक है। बात करते हैं संघ सिलेंट्रेटा की, तो इसके सदस्यों में कोशिकाएं विभिन्न जैविक कार्यों के लिए विशिष्टीकृत हो जाती है, वे अन्य कार्य संपन्न नहीं करती। इसे श्रम विभाजन कहते हैं। श्रम विभाजन की परिकल्पना सर्वप्रथम हेनरी मिलने एडवर्ड ने प्रस्तुत की, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। विभिन्न कार्यों को संपन्न करने के लिए कोशिकाएं ऊतक तथा ऊतक तंत्र का निर्माण करती है। समान कार्य करने वाली कोशिकाओं में संरचनात्मक समानता पाई जाती है। इसका तात्पर्य यह है कि कोशिकाओं में कार्यिकी भिन्न के अनुरूप संरचनात्मक और औतिकीय भिन्न पाया जाता है, ठीक है। प्रश्न संख्या दस है, तो हम लोग यहाँ थे, कोशिका जीवन की मूल इकाई है, इसे संक्षिप्त में वर्णन करें। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, कोशिका शरीर निर्माण की इकाई ही नहीं बल्कि जीवन की कार्यिक इकाई भी है। जीव की सभी क्रियाएं कोशिका में हो रहे कार्यों के समन्वय से होती है। नई कोशिका पूर्व स्थित कोशिका से बनती है। एक कोशिका से पूर्ण जीव का निर्माण संभव है। कोशिका की यह क्षमता टोटीपोटेंसी कहलाती है। ठीक है, ध्यान देंगे आप लोग, टोटीपोटेंसी कहलाती है। प्रत्येक कोशिका में अनेकों अंगक होते हैं जो कोशिका द्रव्य में रहते हैं। इनमें हो रहे कार्यों से ही जीव का जीवन चलता है। आगे की बात करते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह है, केंद्रक छिद्र क्या है, इनके कार्यों को बताइए। उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, केंद्रक के चारों ओर 10 एन एम से 50 एन एम मोटी दोहरी केंद्रक यानी कि कला होती है। दोनों झिल्लियों कलाओं के मध्य स्थान को परिकेंद्रकीय स्थान कहते हैं। यह लगभग 100 से 300 एंगस्ट्राम चौड़ी होती है। केंद्रक कला पर अनेक सूक्ष्म छिद्र होते हैं, इन्हें केंद्रक छिद्र कहते हैं। ठीक है, तो इन्हें केंद्रक छिद्र कहते हैं। अब आइए बात करते हैं हम लोग आगे की। प्रत्येक का व्यास लगभग 400 से 1000 एंगस्ट्राम होता है। केंद्रक कला का संबंध कोशिका द्रव्य में स्थित अंतःप्रद्रव्यी जालिका यानी कि ई आर से होता है। ठीक है, बात करें कार्य की तो कार्य हो जाएगा केंद्रक में निर्मित विभिन्न प्रकार के आरएनए अणु, विशेषकर एम आरएनए केंद्रक कला छिद्रों से होकर कोशिका द्रव्य में पहुंचते हैं और प्रोटीन संश्लेषण में महत्वपूर्ण है। ठीक है, प्रश्न संख्या बारह आता है, लयनकाय व रसधानी दोनों अंतःझिल्ली में संरचना है, फिर भी कार्य की दृष्टि से ये अलग होते हैं, इस पर टिप्पणी लिखें। उत्तर हो जाएगा यहाँ पे लयनकाय एक कलायुक्त थैली है जो गोल्जी काय से बनती है। इसमें हाइड्रोलिटिक विकर होते हैं जैसे लाइपेज, ऑप्टिएज आदि, जो अम्लीय पीएच में सक्रिय होते हैं। ये विकर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, न्यूक्लिक अम्ल आदि का पाचन करते हैं। ठीक है, अब बात करें हम लोग रसधानी की यानी कि वैक्यूल की, तो रसधानी कोशिका द्रव्य में उपस्थित थैलीनुमा संरचना है जो एक कला टोनोप्लास्ट से घिरी रहती है। इसमें जल, उत्सर्जी पदार्थ जो कोशिका के लिए आवश्यक नहीं है तथा कोशिका रस मिलता है। पौधों में ये कोशिका आयतन का नब्बे प्रतिशत घेर लेती है। पौधों में टोनोप्लास्ट आयन तथा अन्य पदार्थों का सांद्रता विभव के विरुद्ध रसधानियों में आना सुनिश्चित रहता है। अतः रसधानी में सांद्रता कोशिका द्रव्य से अधिक रहती है। अमीबा में संकुचनशील रसधानी मिलती है जो उत्सर्जन का कार्य करती है। प्रोटिस्टा के सदस्यों में खाद्य यानी कि वैक्यूओल मिलते हैं जो खाद्य पदार्थों के निगलने के कारक बनते हैं। ठीक है, अब आइए, सॉरी, निगलने के कारण बनते हैं। ओके, प्रश्न संख्या तेरह है यहाँ पे, रेखांकित चित्र की सहायता से निम्न की संरचना का वर्णन करें। ध्यान देंगे, पहला में यहाँ पे केंद्रक और दूसरा में ताराकाय, तो दोनों का चित्र आपको बनाना है और वर्णन भी करना है। तो देखिए उत्तर हो जाएगा केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस। कोशिका कोशिकीय अंगक की खोज सर्वप्रथम रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 से पूर्व की थी। बाद में फ्लेमिंग ने केंद्रक में मिलने वाले पदार्थ जो क्षारीय रंग के जो क्षारीय रंग से रंजित हो जाता है उसे क्रोमोटिन का नाम दिया। अंतरकाल अवस्था केंद्रक कोशिका केंद्रक जिसका विभाजन नहीं हो रहा हो, अत्यधिक फैली हुई व विस्तृत केंद्रकीय प्रोटीन तंतु की बनी होती है जिसे क्रोमोटिन कहते हैं। केंद्रकीय आधात्री में एक या अधिक गोलाकार संरचनाएं मिलती है जिसे केंद्रिक कहते हैं। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी अध्ययन से यह स्पष्ट होता है कि केंद्रक आवरण दो समानांतर झिल्लियों से बना होता है जिनके बीच 10 से 50 नैनोमीटर का रिक्त स्थान पाया जाता है। आगे की बात करें हम लोग, जिसे परिकेंद्रकी अवकाश कहते हैं। केंद्रकीय आधात्री या केंद्रक द्रव्य में केंद्रिक व क्रोमेटिन मिलता है। गोलाकार केंद्रिक केंद्रक द्रव्य में पाया जाता है। केंद्रिका झिल्ली रहित वह संरचना है जिसका द्रव्य केंद्रक से सतत संपर्क में रहता है। यह सक्रिय राइबोसोम आरएनए संश्लेषण हेतु स्थल होते हैं जो कोशिकाएं अधिक सक्रिय रूप से प्रोटीन संश्लेषण करती है उनमें बड़े व अनेक केंद्रक मिलते हैं। और ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे केंद्रक की संरचना का चित्र निम्न है। हम आपको यहाँ पे पिक्चर शो कर देंगे NCERT book से, ठीक है, आप लोग यहाँ से देख के भी बना सकते हैं। तो आइए नामकरण जान लेते हैं हम लोग। ये जो आप लोग देख रहे हैं ये केंद्रक द्रव्य है, ठीक है, और ये बीच वाला भाग है, ये है केंद्रिक, और ये जो है ये केंद्रक छिद्र है, ओके। और ये जो है ये केंद्रक झिल्ली है, यानी कि इसकी बाहरी वाली झिल्ली इस तरह से बनाया है, वो केंद्रक झिल्ली है। और आप लोग नामकरण कर दीजिएगा केंद्रक की संरचना, ठीक है, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो आइए अब हम लोग आगे की ओर चलते हैं। ताराकाय, और इसका भी हम लोग पिक्चर देखने वाले हैं। ताराकाय व तारा केंद्र, सेंट्रोसोम तथा सेंट्रियोल, ठीक है, तो इसके बारे में भी हम लोग कुछ जान लेते हैं। ताराकाय वह अंगक है जो दो बेलनाकार संरचना से मिलकर बना होता है, जिसे तारा केंद्र कहते हैं। यह अक्रिस्टलीय परिकेंद्रीय द्रव्य से घिरा होता है। दोनों तारा केंद्र ताराकाय में एक दूसरे के लंबवत स्थित होते हैं, जिसमें प्रत्येक की संरचना बैलगाड़ी के पहिए जैसी होती है। तारा केंद्र संख्या में नौ समान दूरी पर स्थित परिधीय ट्यूब्यूलिन सूत्रों से बने होते हैं। प्रत्येक परिधीय सूत्रक एक त्रिक होते हैं, पास के त्रिक आपस में जुड़े होते हैं। तारा केंद्र का अग्र भीतरी भाग प्रोटीन का बना होता है, जिसे धुरी कहते हैं। यह परिधीय त्रिक के नलिका से प्रोटीन से बने अरीय दंड से जुड़े होते हैं। तारा केंद्र पक्ष्माभ हुआ कशाभिका का आधारी आधारी काय बनाता है और तर्कु तंतु जंतु कोशिका विभाजन के उपरांत तर्कु उपकरण बनाता है, ठीक है। अब ध्यान देंगे आप लोग यहाँ पे ताराकाय का रेखांकित चित्र निम्नांकित है, यानी कि नीचे यहाँ पे बनाया गया है, आप लोग देख सकते हैं। ये आप लोग देख लीजिए, ये ताराकाय का चित्र है। हालांकि ये आपके NCERT पुस्तक में नहीं दिया गया है, ठीक है, हम इसे गूगल पे सर्च करके लाए हैं, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। हम आपको पिक्चर यहाँ पे शो कर देंगे, यहाँ से आप लोग देख के बना लीजिएगा, ठीक है, ताराकाय का चित्र। अब आगे चलते हैं प्रश्न संख्या चौदह की ओर। ये क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। गुणसूत्र बिंदु क्या है? कैसे गुणसूत्र बिंदु की स्थिति के आधार पर गुणसूत्र का वर्गीकरण किस रूप में होता है? अपने उत्तर को देने हेतु विभिन्न प्रकार के गुणसूत्रों पर गुणसूत्र बिंदु की स्थिति को दर्शाने हेतु चित्र बनाइए, ठीक है। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसका उत्तर भी हम लोग देख लेते हैं।
प्रत्येक गुणसूत्र में एक प्राथमिक संकीर्णन मिलता है, जिसे गुणसूत्र बिंदु यानी कि सेंट्रोमियर भी कहते हैं। इस पर बिंब आकार की संरचना मिलती है, जिसे काइनेटोकोर कहते हैं। ठीक है, आगे की बात करें यहाँ पे तो गुणसूत्र बिंदु की स्थिति के आधार पर गुणसूत्रों को चार प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है, जिनमें पहला है मध्य केंद्रीय यानी कि मेटासेंट्रिक। ठीक है, तो इसके बारे में जानते हैं। तो गुणसूत्र में गुणसूत्र बिंदु गुणसूत्रों के बीचों बीच स्थित होता है, जिसे गुणसूत्र की दोनों भुजाएँ बराबर लंबाई की होती है। और ध्यान देंगे आप लोग, मध्य केंद्र की यानी कि मेटासेंट्रिक का चित्र निम्न है। आप लोग इस तरह से इसका चित्र बना सकते हैं, अगर नहीं तो NCERT बुक से आपको चित्र हम यहाँ पे शो कर देंगे, यहाँ से आप लोग देख के बना लीजिएगा। ऐसे हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये है द्वितीय संकीर्णन और ये है यहाँ पे सैटेलाइट। ठीक है, आगे यहाँ पे है ये गुणसूत्र बिंदु है। ठीक है, अब हम लोग सेकेंड की ओर चलते हैं, यानी कि उपमध्य केंद्रीय यानी कि सब मेटासेंट्रिक। तो इसके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। गुणसूत्र में गुणसूत्र बिंदु गुणसूत्र के मध्य से हटकर होता है, जिसके परिणाम स्वरूप एक भुजा छोटी व एक भुजा बड़ी होती है। आगे की ओर चलते हैं। उपमध्य केंद्र उपमध्य केंद्रीय यानी कि सब मेटासेंट्रिक का चित्र इस प्रकार है। हम आपको पिक्चर यहाँ पे शो कर देंगे, यहाँ से भी आप लोग देख के बना सकते हैं। तो आइए जब तक हम नामकरण भी कर देते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये छोटी भुजा है और ठीक है, और ये जो है गुणसूत्र बिंदु है। आइए अब हम लोग आगे की ओर चलते हैं। देखिए पिक्चर कुछ इस तरह से है। तीसरा है यहाँ पे अग्र बिंदु यानी कि एक्रोसेंट्रिक गुणसूत्र में गुणसूत्र बिंदु इसके बिल्कुल किनारे पर मिलता है, जिससे एक भुजा अत्यंत छोटी व एक भुजा बहुत बड़ी होती है। ठीक है, तो देख लीजिए ये छोटी भुजा है और ये गुणसूत्र बिंदु है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये बड़ी भुजा है। इस तरह से आप लोग पिक्चर बना लीजिएगा और पिक्चर बनाना बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग साइंस लिए हैं। फोर है अंत केंद्रीय यानी कि फिबोसेंट्रिक गुणसूत्र बिंदु गुणसूत्र के शीर्ष पर स्थित होता है। कभी-कभी एकाध गुणसूत्र में निश्चित स्थानों पर अरंजित द्वितीय संकीर्णन भी मिलता है, जो गुणसूत्र के छोटे से अंश के रूप में दिखाई पड़ता है, जिसे अनुसंग जिसे अनुसंगी यानी कि सैटेलाइट कहते हैं। ठीक है, अब आइए इसके बारे में हम लोग जानते हैं।
देखिए इसका चित्र निम्न है। ये जो आप देख रहे हैं छोटी भुजा है और ये बड़ी भुजा है। ओके, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अच्छा लगा होगा कुछ भी हमारे वीडियो में तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जल्द ही क्लास इलेवेंथ का बायोलॉजी पूरा समाप्त करके क्लास ट्वेल्व का भी हम लोग न्यू बैच स्टार्ट करने वाले हैं। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, भूलिएगा नहीं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank for watching. अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel TAIYARI EXAM KI इलेवेंथ ग्रुप करके चैनल है, ठीक है, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ और वीडियो मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक।